गुड मॉर्निंग। अभी हम अध्ययन कर रहे हैं प्रमुख पाश्चात्य विचारकों का। इसके अंतर्गत हमने प्लेटो का अध्ययन किया। पिछले वीडियो में हमने यूनानी दार्शनिक अरस्तु से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण मुद्दों, महत्वपूर्ण विषयों का अध्ययन किया। इसमें हमने अरस्तु का जीवन परिचय एवं उसकी अध्ययन पद्धति है उसके बारे में पढ़ा। आज हम पढ़ेंगे अरस्तु के राज्य की उत्पत्ति व प्रकृति के सिद्धांत को। अरस्तु का राज्य की उत्पत्ति व प्रकृति का सिद्धांत। अपने ग्रंथ पॉलिटिक्स में अरस्तु ने राज्य की उत्पत्ति, स्वरूप तथा लक्ष्य के संबंध में विस्तृत चर्चा करते हुए कहा है कि मनुष्य एक सामाजिक तथा राजनीतिक प्राणी है। अरस्तु का प्रसिद्ध कथन है, मनुष्य एक सामाजिक तथा राजनीतिक प्राणी है। अरस्तु के अनुसार मनुष्य का अस्तित्व और विकास राज्य में ही संभव है। तत्कालीन यूनान के सोफिस्टों का मानना था कि राज्य मानव निर्मित कृत्रिम संस्था है। सोफिस्ट विचारक ऐसा मानते थे कि राज्य मानव निर्मित कृत्रिम संस्था है। परंतु अरस्तु सोफिस्टों के इस विचार का खंडन करते हुए राज्य को एक ऐसी स्वाभाविक संस्था मानता है जो एक ऐतिहासिक विकास का परिणाम है। अरस्तु राज्य को एक स्वाभाविक संगठन मानता है और व्यक्ति को उसकी एक इकाई मानता है जिसको राज्य से अलग नहीं किया जा सकता। संक्षेप में ये कहा जा सकता है कि अरस्तु ने व्यक्ति को राज्य में मिला दिया है। राज्य की उत्पत्ति। अरस्तु के अनुसार राज्य की उत्पत्ति कैसे हुई है? अरस्तु ने राज्य की उत्पत्ति के बारे में प्रचलित तत्कालीन समझौता सिद्धांत तथा दिव्य सिद्धांत का खंडन करते हुए यह सिद्ध करने का प्रयास किया कि राज्य एक ऐसे ऐतिहासिक विकास का परिणाम है जिसकी शुरुआत परिवार से होती है। अरस्तु के अनुसार मनुष्य की दो मूलभूत आवश्यकताएं होती है, भौतिक आवश्यकता तथा प्रजनन की आवश्यकता। भौतिक आवश्यकता की पूर्ति के लिए वह दास के संपर्क में आता है तथा प्रजनन की आवश्यकता के कारण स्वामी और स्त्री परस्पर एक दूसरे के संपर्क में आते हैं। इस प्रकार स्वामी, स्त्री और दास से पहला सामाजिक संगठन कुटुंब या परिवार का निर्माण होता है। कुटुंब से ग्राम तथा ग्राम से राज्य की उत्पत्ति होती है। अरस्तु ने अपने राज्य की उत्पत्ति के सिद्धांत को कुछ मूलभूत मान्यताओं पर खड़ा किया है। उसके मुख्य मूल वैचारिक आधार निम्न है। सर्वप्रथम अरस्तु का मानना है कि मनुष्य के दो प्राथमिक एवं स्वाभाविक सहज बोध हैं जिनके कारण वह दूसरों के साथ संगति करने पर बाध्य होता है। ये मूल प्रवृत्तियां या सहज बोध हैं आत्मरक्षा तथा यौन संतुष्टि। आत्मरक्षा की प्रवृत्ति के कारण स्वामी और सेवक का तथा यौन संतुष्टि या प्रजनन की प्रवृत्ति के कारण स्वामी और स्त्री का मिलन होता है।
इन दो मूल प्रवृत्तियों के कारण परिवार का जन्म होता है। परिवार व्यक्ति की समस्त आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं कर सकता। अपनी सामाजिक आवश्यकता की प्रवृत्ति एवं अच्छे जीवन, सद जीवन की आकांक्षा से प्रेरित होकर मनुष्य ग्राम का निर्माण करता है। परंतु गाँव भी मनुष्य की सारी आवश्यकताएँ पूरी नहीं कर सकता, इसलिए अपने जीवन की पूर्णता के लिए वह राज्य का निर्माण करता है। राज्य में व्यक्ति को जीवन, समाज तथा नैतिकता तीनों वस्तुएँ प्राप्त हो जाती है। राज्य में ही व्यक्ति की उच्चतम आध्यात्मिक क्षमता का विकास होता है। अतः अरस्तु के अनुसार राज्य का अस्तित्व केवल जीवन के लिए नहीं, बल्कि उत्तम जीवन के लिए है। इस प्रकार राज्य ही व्यक्ति को सच्चे अर्थ में पूर्ण मनुष्य बनाता है। अरस्तु की दूसरी मान्यता यह है कि किसी वस्तु का अंतिम रूप ही उसका सही रूप होता है। यह उसका अनोखा स्वोद्देश्यवादी तर्क है। अरस्तु का मानना है कि सभी वस्तुएँ अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए अग्रसर होने में दृढ़ संकल्प है। सभी वस्तुएँ अपने अंत को प्राप्त करने पर ही सच्चे स्वरूप को प्राप्त करती है। राज्य मनुष्य का सच्चा स्वरूप है। मनुष्य पूर्ण पशु नहीं है, वह अपने स्वभाव के आधार पर पशुओं से अलग है। उसका सच्चा स्वरूप युक्तिपरक है। फोस्टर ने कहा है, अरस्तु के अनुसार राज्य केवल इस अर्थ में स्वाभाविक नहीं है कि वह मनुष्य की पार्श्विक आवश्यकताओं को पूरा करता है, परंतु इस अर्थ में भी स्वाभाविक है कि वह व्यक्ति के उच्चतर स्वभाव के विकास के लिए आवश्यक प्रकृति तथा वातावरण प्रदान करता है। राज्य के अंदर ही व्यक्ति अपना संपूर्ण विकास कर सकता है। बार्कर का कहना है, राज्य के बिना और राज्य से बिन व्यक्ति का कोई अस्तित्व नहीं है। इसका अर्थ यह है कि मनुष्य प्रकृति से ही राजनीतिक प्राणी है, अतः राज्य ही मानव का स्वाभाविक ध्येय है। इस तर्क के आधार पर अरस्तु सिद्ध करता है कि राज्य के बिना व्यक्ति या तो पशु होगा या देवता, अतः व्यक्ति का सही और पूर्ण रूप राज्य ही है। राज्य को स्वाभाविक संस्था सिद्ध करने के लिए अरस्तु का तीसरा तर्क यह है कि राज्य एक आंगिक संस्था है और उसका विकास और वृद्धि लगातार हो रही है। राज्य एक पूर्ण वस्तु है जिसके व्यक्ति अंग हैं। अरस्तु के अनुसार राज्य एक स्वाभाविक संस्था है, वह एक ऐसी आंगिक इकाई है जिसमें प्राणी के सभी गुण मौजूद हैं। उपयुक्त तीनों तर्कों के आधार पर अरस्तु यह सिद्ध करने का प्रयास करते हैं कि राज्य एक स्वाभाविक संस्था है, मनुष्य एक राजनीतिक प्राणी है और राज्य एक स्वाभाविक संस्था है। ये दोनों कथन एक दूसरे में निहित हैं।
राज्य मानव की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए बने मानव समुदायों के निरंतर विकास का अंतिम परिणाम है। मनुष्य एक राजनीतिक प्राणी है जो स्वभाव से ही राज के जीवन के लिए बना है। अरस्तु की ये दो बातें कि मनुष्य एक राजनीतिक पशु है तथा राज्य एक स्वाभाविक संस्था है, अरस्तु की राजनीतिक चिंतन के इतिहास में महत्वपूर्ण then है। राज्य का विकास। अरस्तु के अनुसार राज्य का विकास कैसे होता है? अरस्तु का मानना है कि मनुष्य एक सामाजिक और राजनीतिक प्राणी है, अतः वह एकाकी जीवन व्यतीत नहीं कर सकता। वह अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए दूसरों पर निर्भर रहता है। सामाजिकता का गुण अन्य जीवधारियों में भी पाया जाता है, किंतु मनुष्य की सामाजिकता का गुण अन्य से अधिक है। मनुष्य की सामाजिक प्रवृत्ति केवल उसकी दो मूलभूत आवश्यकताओं, भौतिक व प्रजनन को पूरा नहीं करती, बल्कि उसकी बौद्धिक एवं नैतिक आवश्यकताओं को भी पूरा करती है। इस सामाजिकता के गुण के कारण राज्य की उत्पत्ति की शुरुआत होती है। अरस्तु के अनुसार राजनीतिक संस्थाओं के विकास क्रम में पहली संस्था परिवार या कुटुंब है। इसमें पति पत्नी एवं संतान के अतिरिक्त दास भी शामिल है। अन्य सभी जीवधारियों की तरह स्त्री व पुरुष भी नस्ल वृद्धि को प्राकृतिक भावना से ग्रस्त होते हैं। इस भावना तथा अन्य भौतिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए परिवार नामक संस्था का जन्म होता है। अपनी उत्पत्ति व कार्य की दृष्टि से परिवार एक प्राकृतिक संस्था है। अरस्तु ने परिवार में दास की गणना प्राकृतिक नियमों के अनुकूल मानी है। अतः मनुष्य भौतिक व प्रजनन की प्रवृत्तियों के कारण परिवार का उदय होता है। जब परिवारों की संख्या में निरंतर वृद्धि होती है तो इसके साथ साथ उनकी आवश्यकताओं में भी वृद्धि होती है। कालांतर में मूल परिवार से ही अनेक परिवार बन जाते हैं और वे लगातार एक ही स्थान पर बसते जाते हैं। वे परस्पर आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए सहयोग करते हैं और ग्राम नामक संगठन का उदय होता है। यानी सबसे पहले परिवार, फिर परिवार से ग्राम बनता है। अरस्तु के अनुसार जब अनेक परिवार एक साथ रहते हैं तथा उनके साथ साथ रहने का उद्देश्य रोजाना की आवश्यकताओं की पूर्ति करने मात्र से कुछ अधिक होता है, तब ग्राम अस्तित्व में आता है। ग्राम के सबसे प्राकृतिक रूप एक ऐसे उपनिवेश के रूप में रहा होगा जिसमें रक्त संबंध के परिवारों ने बसाया होगा। संभवतः इन रक्त संबंध वाले परिवारों का सबसे वृद्ध पुरुष राजा की तरह कार्य करता रहा होगा। ग्राम के स्तर पर मनुष्य अपनी निम्नतम आवश्यकताओं के साथ ही अपनी अनेक मनोरंजन, धार्मिक उत्सव तथा विकसित आर्थिक आवश्यकताओं की पूर्ति भी करने लगता है। इससे राज्य के जन्म की पृष्ठभूमि तैयार होती है। कालांतर में मनुष्य ने यह अनुभव किया कि उसकी आवश्यकताओं की पूर्ति मात्र ग्राम में या ग्राम से संभव नहीं, अपितु विभिन्न ग्रामों के पारस्परिक सहयोग से संभव है, तभी राज्य का जन्म होता है। तो सबसे पहले परिवार, फिर ग्राम और फिर राज्य। अरस्तु के अनुसार जब अनेक ग्राम मिलकर पर्याप्त आकार वाले एक ऐसे पूर्ण समुदाय का रूप धारण कर लेते हैं जो लगभग पर्याप्त आत्मनिर्भर हो, जीवन की कठोर आवश्यकताओं से राज्य अस्तित्व में आता है। वस्तुतः ग्राम की तुलना में राज्य व्यक्ति व समुदाय की शांति व्यवस्था, अर्थ, सुरक्षा एवं न्याय संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति अधिक अच्छे ढंग से पूरी करता है और उनके अधिकतम बौद्धिक व नैतिक विकास में भी मदद करता है। अरस्तु की नज़र में व्यक्ति की वास्तविक आवश्यकताओं की पूर्ति ही आत्मनिर्भर जीवन है और यह राज्य में ही संभव है। अतः अरस्तु राज्य की उत्पत्ति को मानव का स्वाभाविक परिणाम मानता है। मनुष्य की अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए सर्वप्रथम परिवार की उत्पत्ति होती है, फिर ग्राम की और अंत में राज्य की। तो आज हमने अरस्तु के राज्य संबंधी विचारों का अध्ययन किया। इसके अंतर्गत हमने राज्य की उत्पत्ति एवं विकास का अध्ययन किया। उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। Thank you, thank you very much.